Hey guys, welcome back to Rocketry Dreamers YouTube channel. दोस्तों, दरअसल government of India department of space हर साल की एक समरी देता है। तो कुछ इसी प्रकार जनवरी 2023 की हमारे पास समरी आ चुकी है। आइए उस समरी के बारे में बात करते हैं। दरअसल दोस्तों, सबसे पहला पॉइंट आता है हमारे समरी का, वो है PSLV integration facility से रिलेटेड। PSLV integration facility यानी PIF, जो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा के प्रथम प्रमोचन मंच पर स्थित है। मैं हमारे MST की बात नहीं कर रहा, यानी कि मोबाइल सर्विस टावर की बात नहीं कर रहा, MST अलग है और PIF यानी PSLV integration facility अलग है। PIF शायद से यही है, मतलब जो इमेज आपको स्क्रीन पर दिख रहा है PIF यही है PSLV integration facility, और MST यानी मोबाइल सर्विस टावर वो ये है, तो दोनों में अंतर है। उसके साथ ही साथ उन्होंने इसरो का ऐसा, मतलब इस समरी में ऐसा कहना है कि जो PIF यानी PSLV integration facility है वो अब सुसज्ज है उसके आने वाले आगामी लॉन्च ऑपरेशंस के लिए। और इसका जिक्र हमारे डॉक्टर एस सोमनाथ ने भी किया था जब SSLVD2 EOS seven mission जब सफलतापूर्वक हमने किया था, तो उसके अंत में जब एड्रेस किया जाता है इसरो के चीफ से, तो उन्होंने कहा था कि हम PSLV C fifty five यानी जो कमर्शियल मिशन है NSIL का, उसका जो लॉन्च कैंपेन है वो आज शुरू करने वाले हैं हमारे एक नए फैसिलिटी से, इंटीग्रेशन फैसिलिटी से। तो वो आई होप कि PSLV integration facility ही होगा PIF Satish Dhawan अंतरिक्ष केंद्र के प्रथम प्रमोचन मंच पर। और यहाँ उन्होंने क्लियरली मेंशन भी किया है, आ, ऐसा मेंशन नहीं किया है कि वो वही फैसिलिटी है, लेकिन हाँ ऐसा मेंशन किया है कि PIF अब सुसज्ज है उसके ऑपरेशंस के लिए। एनीवेज, आइए बढ़ते हैं अब हमारे दूसरे पॉइंट की तरफ। यहाँ दूसरे मिशन का लॉन्च कैंपेन दिया है। दरअसल दोस्तों, आपको याद होगा तो oneweb के 36 सैटेलाइट का इंटीग्रेशन शुरू हो चुका है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र पर। तो को तो उसका जो इंटीग्रेशन मतलब लॉन्च कैंपेन है वही यहाँ दिया है कि जो सेकंड कमर्शियल मिशन है LVM3 यानी GSLV Mark three का, उसका जो मतलब इंटीग्रेशन है वो अभी मतलब उन्होंने कमेंस किया है 13 जनवरी 2023 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा में, जो सेकंड लॉन्च पैड पर जिसका हम प्रमोचन करने वाले। उसके साथ ही साथ इसरो का मतलब इस समरी में ऐसा भी कहना है कि इन्होंने एक सक्सेसफुली टेस्ट कंप्लीट किया, एकॉस्टिक टेस्ट इन्होंने कंप्लीट किया semi cryogenic inter tank structure यानी SITS का, जो एक सब असेंबली है जिसकी ज़रूरत हमें सेमी क्रायोजेनिक स्टेज यानी S C one twenty stage पर लगती है। इसका जो कंप्लीशन है वो 6 जनवरी 2023 को किया गया था NAL में। उसके साथ ही साथ उनका ऐसा भी कहना है, मतलब ये तीसरा पॉइंट हो गया। चौथे पॉइंट की तरफ हम बढ़ते हैं। उनका ऐसा भी कहना है अब कि जो मतलब अभी जो लैंडिंग एक्सपेरिमेंट किया जाएगा जिसे हम लेक्स कहते हैं, यानी कि लैंडिंग एक्सपेरिमेंट जो आर एल वी का किया जाएगा, यानी कि रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल का, जिसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई है। तो उनका ऐसा भी कहना है कि R L V first quarter of two thousand twenty three में स्केड्यूल्ड है, एक्सपेक्टेड है फर्स्ट क्वार्टर 2023 में होना। और उसके साथ ही साथ चित्रदुर्गा में जो लोग हैं अभी वो आ चुके हैं, मतलब टीम वगैरह चित्रदुर्गा में है as per the S Somanath, उन्होंने S S L V D two U S seven mission में कहा था। उसके साथ ही साथ अब हम हमारे मतलब फिफ्थ पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। बेसिकली यहाँ उन्होंने S S L V D two mission के बारे में बताया था, लेकिन S S L V D two mission complete हो चुका है अब, क्योंकि ये जनवरी 2023 की समरी है। तो वही यहाँ दिया है कि जो सब सिस्टम्स और मतलब जो सब सिस्टम्स आते हैं ना, बेसिकली वही हमारा बी टी एम में जो एवियोनिक्स वगैरह है ना, वो सब रेडी है हमारे S S L V D two U S seven mission के लिए। तो वही उन्होंने दिया है कि सब सिस्टम सब तैयार है सेकंड डेवलपमेंटल फ्लाइट के लिए S S L V D two के, तो वो कंप्लीट हो चुकी है। तो खैर इसको मैं पकड़ूंगा नहीं, इसलिए ये फिफ्थ पॉइंट में से आ, मतलब फिफ्थ इस इस फिफ्थ पॉइंट को मैं हटा देता हूँ। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो है सेमी क्रायोजेनिक इंजन, और ये एक लास्ट पॉइंट है। देखिए दोस्तों, यहाँ सेमी क्रायोजेनिक इंजन के बारे में बताया है। Basically S C two hundred two hundred नहीं टू थाउजेंड यहाँ दिया है। एनीवेज, तो ये जो सेमी क्रायोजेनिक इंजन है ये बेसिकली मतलब रेडी है टेस्ट के लिए, ऐसा उन्होंने किया है, आ, मतलब कहा है intermediate configuration power head test article is ready for test. तो मतलब शॉर्ट में बताऊँ तो टेस्ट के लिए अब हमारा सेमी क्रायोजेनिक इंजन तैयार है। एनीवेज, बाकी का जो उन्होंने दिया है वो बेसिकली स्पेस एप्लीकेशंस और मतलब वो ब्रीफ में हमें ज़्यादा जाना नहीं है, पर हाँ आप शॉर्ट में जान लो, मैंने शॉर्ट में आपको ये सारी चीज़ें बताई है, ये काफ़ी मतलब शॉर्ट में मैंने आपको बताया। उसके साथ ही साथ हम थोड़ा सा एन एस I L की भी तरफ कूच कर लेते हैं। एन एस I L में क्या शुरू है वो जान लेते थोड़ा सा। देखिए, production of five P S L V XL, P S L V में कई वेरिएंट्स होते हैं, कई संरचनाएं होती है, तो उसमें का एक्सएल संरचना एक है। तो प्रोडक्शन यानी कि उसका उत्पादन, मतलब पाँच पी एस एल वी के एक्सएल संरचना का उत्पादन इंडियन इंडस्ट्री मतलब एपेक्स कम्युनिटी एसी और programme monitoring committee PMC for PSLV. Basically उनको ये कहना है कि अब हम पीएसएलवी के पाँच मतलब पीएसएलवी एक्सएल मतलब पीएसएलवी के एक्सएल वेरिएंट के पाँच जो पीस है उसका प्रोडक्शन हम अब शुरू करेंगे, शॉर्ट में बताना है उनको। और बस यही है एन एस I L में शुरू। उसके साथ साथ सैटेलाइट्स के बारे में थोड़ा सा डिटेल्ड है, पर ज़्यादा कुछ हम सैटेलाइट्स के में मतलब सैटेलाइट्स में कूदेंगे नहीं।
Basically G sat thirty one का भी उन्होंने दिया है, उसके साथ ही साथ और सैटेलाइट्स हैं। बेसिकली मैं मतलब ज़्यादा कुछ मैंने पढ़ा नहीं, बस मैं पॉइंट्स ऊपर के पढ़ रहा था और मैं स्क्रॉल करते करते नीचे आया तो मुझे एन एस I का दिखा, तो एन एस I का दिखा है तो थोड़ा सा बात भी कर लेते हैं एन एस I की। एनीवेज बस इतना ही था इस वीडियो में। होप आपको ये वीडियो प्रेजेंटेशन पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।